Doordarshan Dehradun का सभी दर्शकों ते सेवा सौली सादर प्रणाम। दर्शकों, जिनके आप जानते ही छन कि दूरदर्शन देहरादून का विभिन्न कार्यक्रमों का माध्यम से समय समय पर उत्तराखंड की संस्कृति, सभ्यता, रीति रिवाज, खान पान, रहन सहन, बोली भाषा, यख का तीर्थाटन, पर्यटन, पर्यावरण पर यख की जो लुप्त होने वाली परंपरा छन उनका संरक्षण और संवर्धन का वास्ता अनेक प्रकार का कार्यक्रम आयोजित करे जानन। इस श्रृंखला में आज गढ़वाली कवि गोष्ठी को आयोजन करेगी। ये कवि गोष्ठी में जो मूर्धन्य साहित्यकार आमंत्रित करेगन, सबसे पहले मैं उनको परिचय आपका सामने प्रस्तुत कर दूँ। मेरा दाहिना हाथ की तरफ देहरादून से श्रीमती सुलोचना परमार जी ये कार्यक्रम में मातृशक्ति का रूप में उपस्थित छन। उनको ये कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत, बहुत बहुत आभार। उनका बगल में बैठे छन श्री सत्येन्द्र सिंह चौहान जी सोशल, जो ऋषिकेशबटी आयन
नमस्कार। नमस्कार।
और व्यंग्यात्मक शैली में वो निरंतर लेखन और वाचन करते रहनन। उनको भी एक कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत। मेरा बायां हाथ पर श्री संदीप रावत जी श्रीनगर गढ़वाल बटी आया छन। आप गढ़वाली का सशक्त हस्ताक्षर छन। आप भी ये कार्यक्रम में आयन, आपको भी बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत स्वागत। एक हमारा युवा साहित्यकार श्री संदीप कुमार गढ़वाली जी दिल्ली बिट यखमो आया छन। आप नई छवाली का कवि और व्यंग्यकार छन। आपको भी ये कार्यक्रम में हार्दिक स्वागत, अभिनंदन।
धन्यवाद।
और मैं डॉक्टर सुरेंद्र दत्त सेमल्टी, पुजार गांव, चंद्रबदनी, टिहरी गढ़वाल आपका बीच में उपस्थित छूँ।
अब आज ये कार्यक्रम को शुभारंभ मैं बहन श्रीमती सुलोचना परमार जी से निवेदन कर दूं कि वो अपनी रचना जो कि उनकी लिखी छ प्यारो गढ़वाल, वे प्यारो गढ़वाल कविता को वाचन करवन और उन अपनी कविता का माध्यम से गढ़वाल की जो विशेषता व्यक्त करें वो तय हमारा दर्शकों तक सुनाउन।
धन्यवाद।
आपको बहुत बहुत आभार सुलोचना परमार जी।
सेवा सौली। मेरी कविता को शीर्षक च प्यारो गढ़वाल। धरु धरु बटी की ऐजावा देखण को, धरु धरु बटी की ऐजावा देखण को, ये रौतेला गढ़वाल मेरा प्यारा गढ़वाल। पूरी नी होंदी जतरा औंदू नी जु यख, चारों धाम का द्वीप है बद्री केदार जख। गोविंद घाट तुम्हारी, गोविंद घाट तुम्हारी करुणो ची यख जगवाल, ऐजावा देखने को मेरो प्यारो गढ़वाल।
वाह वाह।
ब्योली जनी सजी छन ये हमारी डांडी कांठी, ब्योली जनी सजी छन ये हमारी डांडी कांठी। उकाल और उंदार और नपला मिली बाटी, ठंडी हवा का झोंका ली जाव तुम पगाल, ऐ जाव देखने को प्यारो गढ़वाल।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
खुचली में बैठी हिमालय की यो मुल मुल है सुनो, खुचली में बैठी हिमालय की यू मुल मुल है सुनो। पंच प्रयाग एक छन आवा सभी देखणो।
वाह।
गंगे पवित्र धारा करणी तुम्हारी जगवाल, ऐ जाव देखणो को मेरो प्यारो गढ़वाल।
वाह।
रौलियों का बीच खित फ्यूली का फूल हैसना, रौलियों का बीच खित फ्यूली का फूल हैसना, छन आसमान काशी गहना जन चमकना। ऐ जाव भैलू खेलन, ऐ जाव भैलू खेलने, तुम भी मनाव बगवाल, ऐ जाव देखणो को मेरो प्यारो गढ़वाल।
बहुत सुंदर।
ऊंची निसी यूं डांडियों में घुंघती हिलास बसदा, ऊंची निसी यूं डांडियों में घुंघती हिलास बसदा, खल घाम खतेणों तक डांडी कांठी चमकदा। अब फूलों की घाटी तुम्हारी, अब फूलों की घाटी तुम पर बोटनी चाहिए अंगवाल, ऐ जाव देखने को मेरो प्यारो गढ़वाल।
बहुत बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
मेरा प्यारा गढ़वाल, मेरा प्यारा गढ़वाल, दूसरी रचना को शीर्षक कन को असली नकली। कन को पछाड़नी ई दुनिया में, कन के पछाड़नी ई दुनिया में, असली नकली चेहरा भेजो। कन के पछाड़नी ई दुनिया में, असली नकली चेहरा भेजो। भीतर कह के काजल कोठड़ी, अरे भीतर कह के काजल कोठड़ी, भैर को रूप दीप सजो।
रात में लूटी जौन माल, अरे रात में लूटी जौन माल, सुबेर दाता बण्या सी रौंदा, सुबेर दाता बण्या सी रौंदा।
हम्म।
मंदिर मा भी पहुँच चितों की, मंदिर मा भी पहुँच चितों की, गरीब मन क्यों फुंड चुलौंदा।
वाह वाह वाह।
जिंदा देवतों से माँ बाप, जिंदा देवतों से छिछी करदा, ढूंगों मा तौन जले न दियो, कनक पछाण ई दुनिया मा असली नकली चेहरा भेजो।
वाह वाह, बहुत सुंदर, बहुत
बहुत सुंदर,
जय माता से पैदा होंदा, जय माता से पैदा होंदा, तैं की गोद ते बेची लांदा।
बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया।
हाँ
माया जतौंदा जै दगड़िया से, सी माया जतौंदा जै दगड़िया से, बीच बटाते छोड़ी जांदा। जैन बाजार को मुख नहीं देखी, यख जैन बाजार को मुख नहीं देखी, मीना बाजार में बेची ले गयो, कनक पछाण ई दुनिया में असली नकली चेहरा भेजो।
वाह वाह वाह, बहुत सुंदर।
जैमा झूठ फरेब चला के, जैमा झूठ फरेब चला के, स्विच बण्यु यख सोने असरफी, स्विच बण्यु यख सोने असरफी। घर हो दफ्तर हो या हो कखी भी, घर हो दफ्तर या हो कखी भी, सभी जगह की खूब चले दी, सभी
वाह।
वाह वाह।
जगह की खूब चली दी।
हाँ हाँ।
सच्चाई व ईमानदारी त, सच्चाई व ईमानदारी त हरदम सूली चढ़ी रहंदी भेजो, कनके पछाण ई दुनिया मा असली नकली चेहरा भेजो, असली नकली चेहरा भेजो।
हम्म।
बहुत सुंदर, बहुत
बहुत
ये टाड़
बढ़िया।
सुंदर।
बिल्कुल बहुत सुंदर।
बहन सुलोचना परमार जी ने सुंदर अपनी रचना का द्वारा आज जो समाज में मन की दिखेंदन जो को भैर कुछ और व्यवहार होंदो और सोच कुछ और होंदी, वह पर उन्होंने बहुत सुंदर रचना प्रस्तुत करी। आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और एक पश्चात अब मैं कविता पाठ का वास्ता आमंत्रित कर दूँ श्री सत्येंद्र सिंह चौहान जी सोशल जी तैं। वो अपनी व्यंग्यात्मक शैली में लिखी जो कविता छ मुंगरी देवी और कखड़ी कुमारी, उनको वाचन करो श्री सत्येंद्र सिंह चौहान जी सोशल।
जी नमस्कार। ल्याओ सोना रचना मुंगरी देवी और कखड़ी कुमारी। यह रचना हमारे विलुप्त होने संस्कृति पर छे और बचपन में हम लोग भी कखड़ी चोरी न, लेकिन आज गाँव में नई पीढ़ी कम रही न, बच्चे बच्चे रहे छन, वे फरी छे कि मुंगरी देवी कखड़ी कुमारी। ऐसु कसाल कखड़ी कुमारी अपना ममो गाँव मुंगरेड़ा गए। मुंगरेड़ा गाँव में कखड़ी कुमारी की मैं मुंगरी देवी रहंदी छे। कखड़ी कखड़ी कुमारी बोली प्रणाम मैं खूब छे। मुंगरी देवी बोली पिंगली भौ भणजी तू खूब छे, तेरो बाबू ठंगरू भैजी खूब चा। कखड़ीन बोली हाँ मैं घर में सब खूब छन, यो भंगलू मामा के झोपन्याल दिखेणु च मैं।
चुप रह नौनी अपना मामा पर यन नजर न लगे।
बढ़िया बढ़िया।
ऊ देख बांजी पुंगड़ी छन जग तक, तभी त तेरो मामा भंगलू मामा बण्यो छड़जक, तभी त तेरो भंगलू मामा बण्यो छड़जक।
हम्म।
ककड़ी कुमारी तू भी त खूब बणी छे समसट, ककड़ी कुमारी तू भी त खूब बणी छे समसट, अजू तक तो पर कैन मुआलो नी लगे। हे राम दा हमार जमाना में त छुआरा छोर छुआरा पिंपरा भी ली जांदा छा ककड़ियों का चूंडी ते।
बहुत सुंदर बहुत सुंदर।
और ककड़ी कुमारी बोनी अब तो मैं हम तो कोई डर नहीं रहे, सब भी जवान नौनी नौना शहर चल गए पढ़ना ते, सब भी जवान नौनी नौना शहर चल गए पढ़ना ते। गाँव में दुई चार छोटा नौना बाला रयान ल्वाला, उच्चा ठंगरों बटे ककड़ी कनखे लो प्याला, उच्चा ठंगरों बटे ककड़ी कनखे लो प्याला।
बढ़िया।
मैं हाँ मैं ए एवं ककड़ी तेरो दादू बुढ़े क्वादू खूब चा, हाँ मैं मेरो दादू बुढ़े क्वादू तो आजकल देश विदेश से लेके चाइना तक खूब फेमस हुई चा, देश विदेश से लेके चाइना तक खूब फेमस हुई चा।
<laughs>
कौड़ी बोडी और झंगरू बोर्ड भी शहर का ट्रेड फेयर कौथिग्यों में खूब धूम मचाना चन। दगड़ में भटका का और गैत काकी थे भी घुमाना चन।
बहुत
एन गुरुजी
बढ़िया बढ़िया।
बढ़िया, बहुत सुंदर,
दगड़ में भटका कर गैत काकी थे भी घुमाना चन। मूल्या छुआरा मूला भुला, गोदड़ी करेली भुल्ली, खिरबोज मौसी और चचिंडा मौसा, अपनी मातृभूमि में रह की भूखा तीसा। सब भी डाली बुटली अपना फर्ज निभाना छन, सब भी डाली बुटली अपना फर्ज निभाना छन। लुटरी कुटरी फंचियों में कटरे की शहर वालों थे गाँव की याद और स्वाद चखाना छन,
<laughs> बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया,
बढ़िया।
शहर वालों थे गाँव की याद और स्वाद चखाना छन। और जो मैं भी पहाड़ी हूँ डीपी सजाना छन, जो शहर में रहेगी मैं भी पहाड़ी हूँ डीपी सजाना छन। अपण गाँव आण बिसिट जाना छन, अपण गाँव आण बिसिट जाना छन। धन्यवाद, नमस्कार।
बहुत सुंदर।
बहुत सुंदर चौहान जी, आपकी ये रचना से हमारा सभी दर्शकों को भरपूर मनोरंजन होलू और आपन व्यंग्यात्मक शैली में यह रचना प्रस्तुत करी, आपको बहुत बहुत आभार।
नमस्कार।
यही क्रम तय ऐथिर बढ़ो मैं अब आमंत्रित कर दूँ कविता पाठ का वास्ता श्री संदीप रावत जी तय। वो कंठ का भी धनी छन, मयालु कंठ हूँ कुछ, तो वो अपनी गेय शैली में अपनी रचना प्रस्तुत कला जो शीर्षक च लोग। तो रावत जी आप अपनी रचना प्रस्तुत करो।
धन्यवाद। doordarshan uttarakhand का सभी जगदरों थे संदीप रावत को एक बार फिर प्रणाम। और हमारा समाज में बनी बनी का लोग हुंदन तो एक रचना लोक। झूठी सच बुझाड़े जी कुड़ी धर दन लोग, मुखड़ी देखी समणी टुकड़े डलदन लो।
वाह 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 वाह।
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
झूठी सच बुजाड़ी जे कुड़े धरदन लो। मुखड़ी देखी समणी टुकड़े डलदन लो। झूठी सच बुजाड़ी जी कुड़ी धरदन लो। मुखड़ी देखी समणी टुकड़े डलदन लो।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
बहुत सुंदर।
हुण त्याली डाली कमल दपात देखी हुण त्याली डाली कमल दपात देखी हुण त्याली डाली कमल दपात देखी झट जलणो मुछात संगती डलदन लो।
बहुत सुंदर,
बहुत सुंदर।
मुखड़ी देखी
बहुत सुंदर।
वाह वाह।
समणी टुकड़े डलदन लो।
आहा।
दूध दूध पाण्यो पानी दिखेंद सब्यूं।
वाह।
दूध दूध पाण्यो पानी दिखेंद सब्यूं। दूध दूध पाण्यो पानी दिखेंद सब्यूं। पिछने बाग हो फिचने बाग समणे बिराली बणदन
आहा हा बहुत
बहुत सुंदर, बहुत सुंदर।
लो। मुखड़ी देखी समणे टुकड़े डलदन लो।
स्वागत।
सभी जगहों कोई बैण्या रांदन बहुत परवान। सभी जगहों कोई बैण्या रांदन बहुत परवान। सभी जगहों कोई बैण्या रांदन बहुत परान। है का तै कम झट पकवाड़ी तलदन लो। है का तै कम झट पकवाड़ी तलदन लो।
बहुत सुंदर।
बहुत सुंदर। हाँ।
हो जणदानी बल मंत्र देखा बीछी को। जणदानी बल मंत्र देखा बीछी को। जणदानी बल मंत्र देखा बीछी को। सर्प द्वलणी हत फिर भी कुछ दन
कुछ
बहुत बढ़िया, बहुत
लो।
वाह वाह वाह।
सुंदर।
बहुत सुंदर,
आहा,
मुखड़े देखे समणी टुकड़े डलदन लोग, मुखड़े देखे समणी टुकड़ी डलदन लोग। मिल्द जब है शाल ददावल पट संदीप, मिल्द जब है शाल ददावल पट संदीप। हुआ फी अवतारी अफी पुजारी बणदन लोग, अफी अवतारी अफी पुजारी बणदन लोग। मुखड़ी देखे समणी टुकड़ी डलदन लोग, झूठी सच बुझाड़ी जिकुड़ी धरदन लोग। मुखड़ी देखी समणी टुकड़ी डलदन लोग। धन्यवाद।
बहुत सुंदर भाई।
बहुत सुंदर।
बहुत सुंदर। धन्यवाद रावत जी। मुखड़ी देखिक टुकड़ी सामणी धरदन लोग, आपन लोग कविता का माध्यम से दुनिया में जो बानी बानी का तरह तरह का लोग होंदन ऊं पर सुंदर व्यंग्यात्मक रचना सुनाई।
धन्यवाद।
आपको बहुत आभार। और ये कर्म तय ऐथर बढ़ोंदो मैं आमंत्रित कर दूँ कविता पाठ का वास्ता श्री संदीप कुमार गढ़वाली जी तैं।
गढ़वाली।
उनकी कविता को शीर्षक च बानी बानी का स्वांग। उनकी यह व्यंग्यात्मक रचना छ। मैं आशा छ कि सभ्यों ते वह कविता पसंद आली। श्री संदीप कुमार गढ़वाली जी।
आभार आदरणीय। और सबसे पहले मैं uttarakhand doordarshan देहरादून बटे सभी दर्शकों थे प्रणाम कर दूँ। और जन की अभी बुआल की मेरी छोटी सी एक व्यंग कविता च जे थे हम लोग घचाक को नाम दिंदो एक घचाक। यह लिखी च uttarakhand का उन लोगों फरे जो बन बनी का व्यापार करना चाहिए हमारे uttarakhand का नाम फरे।
स्वागत।
तो आप लोगों के सामने च एक छोटू सी व्यंग स्वांग बन बनी का कि बैली गौड़ी थे दुधाल बते की, कि बैली गौड़ी थे दुधाल बते की दूध घी की बात करना छन, कि बैली गौड़ी थे दुधाल बते की घी दूध की बात करना छन, और डखलू रोड़ी पर्या का देखा सभ्या कौन धरिया छन,
बढ़िया।
वाह वाह वाह।
वाह, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया,
कि डखलू रोड़ी पर्या का देखा सभी कौन धरिया छन, और बैली गौड़ी थे दुधाल बते की घी दूध की बात करना छन।
बढ़िया, बढ़िया,
ऐथर च कि गले बल थे घसे घसे की, गले बल थे घसे घसे की हैल लगाणु जुगाड़ करना छन,
बढ़िया।
हम्म।
और निसड़ू हैल लठुड़ू तो का एग्जीबिशन में खूब सजा छन, और निसड़ू हैल लठुड़ू तो का एग्जीबिशन में खूब सजा छन, और बैली गौड़ी थे दुधाल बथे की घी दूध की बात करना छन।
वाह वाह।
उब डांडो छन कुल पैटाणा, उब डांडो छन कुल पैटाणा, स्यारा सभी घमतप लग्यां छन।
बढ़िया।
उब डांडो छन कुल पैटाणा, स्यारा सभी घमतप लग्यां छन। अर बीज खाज को हिसाब च होणु, पुंगड़ा सभी बांझ पुड़ियां छन।
वाह वाह वाह,
अर बीज खाज को हिसाब च होणु, अर पुंगड़ा सभी बांझ पुड़ियां छन।
बढ़िया रचना है।
अर रीति रिवाज छन इन बचणा, रीति रिवाज छन इन बचणा, जीन्स टॉप मा नथुली पैरिकन।
सच है बिल्कुल।
रीति रिवाज छन इन बचणा, जीन्स टॉप मा नथुली पैरिकन। हेलो गाइस तक रयूं गढ़वाल, हेलो गाइस तक रयूं गढ़वाल, यहाँ के बाना स्वांग हुयां छन।
बढ़िया बढ़िया।
हाँ
और जवान रील दिखण मा मस्त, जवान रील दिखण मा मस्त, लाइक कमेंट मा दिन कटणा छन।
वाह
जवान दिन जवान रील दिखण मा मस्त, लाइक कमेंट मा दिन कटणा छन। जीवन कष्टदायी हुयूं बुढ़ियो को, अस्त व्यस्त उनका सुपना हुयां छन।
बढ़िया बढ़िया। बहुत सुंदर।
वाह
जीवन कष्टदायी हुयूं बुढ़ियो को, अस्त व्यस्त जोका सुपना हुयां छन। और असली गढ़वाले बात नहीं होनी, असली गढ़वाले बात नहीं होनी, सभी का अपना मंच सजिया छन।
वाह
वाह, बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया।
बस।
असली गढ़वाले बात नहीं होनी, सभी का अपना मंच सजिया छन। और सोशल मीडिया मा च रौनक आई, सोशल मीडिया मा च रौनक आई, पहाड़ के पीढ़ी को दिखणा छन, पहाड़ के पीढ़िया को
वाह वाह,
वाह,
दिखणा छन।
बहुत सुंदर
बहुत बहुत धन्यवाद,
बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया।
बहुत सुंदर।
संदीप कुमार जी आपन बानी बानी का स्वांग व्यंग्यात्मक कविता सुनाई और सचमुच में यख मा जो व्यंग्य समाहित था वो काबिल तारीफ छन।
धन्यवाद।
अब जो ये काव्यगोष्ठी का जो संचालन करना छन डॉक्टर सुरेन्द्र दत्त सेमल्टी जी, वो एक वरिष्ठ साहित्यकार छन और लोक का बिंबों तै लेके प्रतीकों तै लेके वो रचना करदन। मैं उठे न्योतणु छूँ काव्य पाठ के वास्ते डॉक्टर सेमल्टी जी।
मेरी कविता को शीर्षक छ भड्डू, जिनके आप सभी लोग जानदन। एक वक्त यूँ थो जब हमारा उत्तराखंड का हर एक रसोड़ा में भड्डू होंदो थो और वही भड्डू की दाल बड़ी स्वादिष्ट होंदी थे।
हम्म
आज वो भड्डू कहीं दिखेंदा नहीं, कोणों पड़ गन, सान्यों पड़ गन, या उनको व्यापार होगी।
हम्म
बहुत सुंदर,
तो खुद भड्डू अपनी कथा और व्यथा सुनौनी छ हम लोग तैं कि मेरी क्या स्थिति हो गई आज। अंध्यारा कोणा उगसी उगसी तैं भड्डू लग्यो छ रोण।
हम्म
अंध्यारा कोणा उगसी उगसी तैं भड्डू लग्यो छ रोण। बीत गन वो दिन जबरी चलदी थे, वो दिन अब कभी नहीं औण।
वाह वाह
बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया।
बीत गन वो दिन जबरी चलदी थे, वो दिन अब कभी नहीं औण।
चांदी सी चमकदी थे मुखड़ी, चांदी सी चमकदी थे मुखड़ी, अब पड़गी खूब खराण।
हम्म।
के लेके कोर्नो छ पड़ियो उन
हाँ बिल्कुल
जी जी जी।
सांदियों छ पड़ियो।
बिल्कुल।
हम्म।
चांदी सी चमकदी थे मुखड़ी, अब पड़गी खूब खराण। अपणु दुख कैमा क्या बोन्न, ई दुनिया मा कन कै राण।
वाह बहुत सुंदर।
वाह वाह वाह, बहुत सुंदर।
अपणु दुख कैमा क्या बोन्न, ई दुनिया मा कन कै राण।
हाँ
वो भी के होन थो जब भड्डू था। सुबेर उठिक पुते पतेक भरदा था मैं पर पानी। भड्डू च बन्यो। सुबेर उठिक पुते पतेक भरदा था मैं पर पानी। चुल्ला मा चढ़ेक आग जगेक ढोलदा था दाल की दानी।
वाह बहुत सुंदर, बहुत बढ़िया।
हाँ
चुल्ला मा चढ़ेक आग जगेक ढोलदा था दाल की दानी। कई घंटों आगी मा पकैक बनी थे रसाणे दाल।
हम्म।
कई घंटों आगी मा पकैक बनी थे रसाणे दाल। वी खाण तै छोटा बड़ा सभी, वी खाण तै छोटा बड़ा सभी मारदा था भितर फाल।
वाह बहुत सुंदर।
वाह वाह वाह, बहुत सुंदर।
वी खाण तै छोटा बड़ा सभी मारदा था भितर फाल। जब बिटी आई प्रेशर सौत,
हम्म, बिल्कुल।
जब बिटी आई प्रेशर सौत सब्यों ने छोड़ लियो मैं।
हाँ हाँ।
जब बिटी आई प्रेशर सौत सब्यों ने छोड़ लियो मैं। सच छो बोन्यो अपना जिंदा जी,
वाह
हम्म हम्म।
सच छो बोन्यो अपना जिंदा जी दुख नि दीन कहते।
वाह बहुत सुंदर।
वाह वाह।
सच छो बोन्यो अपना जिंदा जी दुख नि दीन कहते। प्रेशर का पैथर तो दुनिया मा चल गन कत्यों का प्राण।
हाँ हाँ।
वाह वाह बहुत
प्रेशर का पैथर तो दुनिया मा चल गन कत्यों का प्राण। फिर भी निमाणदा बणोंदा वखी पर, फिर भी निमाणदा बणोंदा वखी पर समझदा भारी शान।
हाँ। वाह वाह।
हम्म हम्म।
फिर भी नि माणदा बणोंदा वखी पर समझदा भारी शान।
मानदा।
रौन रसाण मलमुल साग प्रेशर
हम्म
हम्म वाह
पर,
हम्म।
बहुत सुंदर, बहुत
रौन रसाण मलमुल साग चा कतने ढोल मसाल।
हाँ।
रौन रसाण मलमुल साग चा कतने ढोल मसालू। रोग की जड़ छु ये खाणों मा, रोग की जड़ छु ये खाणों मा, कोई आज तो कोई भोल कुसालू।
हम्म हम्म।
रोग की जड़ छु ये खाणों मा, कोई आज तो कोई भोल कुसालू। भड्डू का भितर थिड़की थिड़की तै बनी थे लड़बड़ी दाल।
वाह
फिर अपना पुराने
वाह वाह।
आहा।
जमाने के बात करनी भड्डू।
जी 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 जी।
बिल्कुल।
भड्डू का भीतर थिड़की थिड़की तै बनी थे लड़बड़ी दाल। भड्डू फुटण की तबारे का लोग भारी मानता था गाल।
वाह।
कि भड्डू फुटगी तो गाल मानता था।
हम्म हम्म हम्म।
भड्डू फुटण की तबारे का लोग भारी मानता था गाल। चमचम कैक चमकता था जब धोंदा था राखन यूं तै।
हम्म।
चमचम कैक चमकता था जब धोंदा था राखन यूं तै। तिरपित हुए जांदू थो मन भड्डू की दाल कहते।
आहा।
वाह वाह।
तिरपित हुए जांदू थो मन भड्डू की दाल कहते।
आगी ऐंच भड्डू धरिक, आगी ऐंच भड्डू धरिक जब ढोलदा था गत्थु की दानी।
हम्म।
हाँ।
आगी ऐंच भड्डू धरिक जब ढोलदा था गत्थु की दानी, कड़े पर छौंकिक खूब रसाण को पेंदा था सभ्य गथवाणी।
वाह वाह।
हम्म, वाह।
कड़े पर छौंकिक खूब रसाण को पेंदा था सभ्य गथवाणी। अब के वेगी कै का भड्डू को होएगी व्यापार।
हम्म।
हम्म।
भड्डू च बन्नु कै का भड्डू को होएगी व्यापार चल गनी यख बिटी अण थी।
हम्म।
कै का भड्डू को होएगी व्यापार चल गनी यख बिटी अण थी। कतना गयन कतना रैन, कतना गयन कतना रैन यहाँ की कुछ नहीं गणती।
वाह वाह।
अंध्यारा कोणा उगसी उगसी क भड्डू लग्यो छु रोण।
वाह।
बीत गए वो दिन जबरी चलदी थे वो दिन अब कभी नहीं औण, वो दिन अब
वो दिन कब।
बहुत
कभी नहीं औण।
वाह, बहुत सुंदर।
सुंदर, बहुत सुंदर।
रचना का साथ ही हमारो आज को जो कविता पाठ को कार्यक्रम था वो समापन की ओर छ। आप कविगण श्री संदीप जी, हमारा रावत जी, चौहान जी और हमारे बहन परमार जी ये कार्यक्रम में आयन आपन अपनो अमूल्य समय देनी, तो मैं आपका साथ ही साथ उन दर्शकों को भी बहुत बहुत आभार व्यक्त करता हूँ जौन हमारे यो कार्यक्रम देखी सुनी। आशा छ भविष्य में भी हम और आप यही प्रकार से समय समय पर मिलते रहोला। एक साथ ही साथ आप सभी को बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्कार।